हेलो दोस्तों आपका मेरी चैनल में स्वागत है आज मैं आपके साथ नमक पारे की रस्पी शेयर करने वाली हूँ तो चली बनाना शू करते हैं सबसे पहले हम यह समान ले लेंगे यहाँ पर मैंने दो कटोरी मैदा लिया है दो कटोरी मैदा ले ले एक चम्मच जीरा डेड़ चम्मच अजवाइन स्वादनुसा नमक और घी चली बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम एक बरतन ले लेंगे जिसमें हम मैदे को गुन देंगे तो सबसे पहले हम मैदा डाल देंगे यह चान कर लिया है मैंने मैदे को पहले से ही अब इसमें घी डाल देंगे अगी डाल कर मिला लेंगे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखे इस तरह से मुठी बंदे इस तरह से हो जाए तब हमें करना है अब इसमें डालने जीरा एक चम्मच देर चम्मच अजवाईन हाथ में ले ले इसे और इस तरह हाथ से क्रश कर ले इस तरह से मसल ले और फिर डाले स्वादनुसार नमक डाल देंगे हम और सारी चीज़ों को सबसे पहले हम मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ अच्छी तरह से मिला देंगे हम अब यह अच्छी तरह से मिल गए हैं और गुनगुना पानी ले लेंगे हम गुनगुना पानी ले और इसे गूत लेंगे हम इस तरह थोड़ा थोड़ा करके पानी डालें इस तरह से हमने इसे गूत लिया है और इसे हम ढख कर रख देंगे दस मिनट के लिए इसे ढख दें और दस मिनट के लिए हम रेस्ट के लिए रख देंगे दस मिनट हो गए हैं हम चेक कर लेते हैं देखे इस तरह अभी इस तरह हातों से थोड़ा साइसे मसल लेंगे हम अब इसके हम लोईया काट लेंगे देखे इस तरह से लोईया काट लेंगे इस तरह से गोल गोल करें और इसे बेल लेंगे हम इसे बेल लें देखे इस तरह से बेल लिया है अब हम इसे कट कर लेंगे पतला पतला इस तरह से कट करेंगे अब अपनी पसंद से कैसे भी कट कर सकते हैं इसे मैंने इसे लम्बे में कट किया हैं दो दो इंच तक इस तरह से आप अपनी पसंद से कैसे भी छोटा बड़ा कट कर सकते हैं इस तरह से इस तरह से निकल भी जा रहे हैं इसे पतले पतले मैंने बनाए हैं यहां पर हमने तेल गरम होने के लिए रख दिया है तेल हमारा गरम भी हो गया है अब इसमें हम डालेंगे अगर इसे चला लेंगे हम अगर इस निकाल लेंगे हम इस तरह से बड़ी चलनी में निकाल लें ताकि एक्स्ट्रा तेल हो निकल जाए अब इसे हम एक प्लेट में निकल गया है अब इसे हम एक प्लेट में निकल गया है अब इसी तरह से हम सारे बना लेंगे नमक पारे हमने सारे नमक पारे बना लिया है और इसे एक मैंने बाउल में निकाला है आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताईएगा नमक पारे आप एक बटराय ज़रूर करिएगा आपको ये रैस्पी करें आप मेरे चैनल में पहली बारा हैं तो प्लीस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन प्रेस जरू करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो की सारी नौटिफिशन आपको मिले मिलते हैं नए वीडियो में नए एस्पी के साथ थैंक्यू फॉर वाचिंग